जॉइंट इफ्यूज़न क्या है, घुटने में सूजन क्यों आती है दोस्तों, क्या कारण है, उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। मेरा नाम Dr Manu Bora, मैं एक आर्थ्रोस्कोपिक सर्जन हूँ गुड़गांव के अंदर। दोस्तों, अगर आपके घुटने में चोट लगी है या चोट नहीं लगी है फिर भी सूजन आ रही है, आप एमआरआई कराते हैं तो कई बार उसमें एक वर्ड लिखा हुआ आता है जॉइंट इफ्यूज़न। बहुत सारे लोग मेरे से पूछते हैं डॉक्टर साहब ये क्या है जॉइंट इफ्यूज़न, बहुत ज़्यादा चिंतित रहते हैं लोग इस वर्ड को देख के। जब मेरे पास आते हैं लोग तो हम लोग उस पर डिस्कस भी नहीं करते ज़्यादा, हम लोग ध्यान देते हैं अच्छा ligament ठीक है या टूटा हुआ है, meniscus कैसे हैं, cartilage कैसा है। जॉइंट इफ्यूज़न को हम कई बार नज़रअंदाज कर देते हैं। लोग बड़े चिंतित होते हैं कि डॉक्टर साहब आपने इसके बारे में कुछ नहीं बताया, इसका क्या इलाज करोगे। अगर कोई पेशेंट आता है इसका ACL टूटा हुआ है और मैं उसको बहुत देर समझाता हूँ कि आपका ACL कैसे टूटा है, उसका ऑपरेशन करना पड़ेगा या बिना ऑपरेशन ठीक करेंगे, ये ये ट्रीटमेंट प्लान है। पूरे कंसल्टेशन के बाद वो मुझसे पूछता है कि ये जो जॉइंट इफ्यूजन है डॉक्टर साहब इसका तो आपने बताया नहीं, तो आखिर ये जॉइंट इफ्यूजन क्या है दोस्तों, इतना कन्फ्यूजन क्यों है इसको लेके। तो दोस्तों जॉइंट इफ्यूजन का मतलब है कि जो घुटना है उसका में जो साइनोवियल फ्लूइड रहता है वो इंक्रीज़ हो गया है। Generally five to ten M L synovial fluid रहता है हमारे नी जॉइंट के अंदर और ये प्रोड्यूस करती है साइनोवियल लाइनिंग जो कि हमारे नी जॉइंट के अंदर रहती है। घुटने में सूजन तब बढ़ती है जब ये ओवर एक्टिव जाती है साइनोवियल। जब आपका घुटने का साइनोवियम ओवर एक्टिव जाते हैं, जो साइनोवियल सेल्स हैं वो ज़्यादा सिक्रीट करते हैं और एकदम से घुटने में स्वेलिंग बढ़ जाती है। कई बार अगर घुटने में ब्लड आ जाए तो भी वो इफ्यूजन के रूप में एमआरआई में दिखाई दे। मेन रीज़न रहते हैं ट्रॉमा, कि आपको चोट लगी घुटने, उसमें ligament डैमेज हो सकता है, meniscus डैमेज होता है, cartilage डैमेज होता है, इस वजह से भी घुटने में सूजन आ जाती है। दूसरा होता है इन्फेक्शन, कि आपको घुटने में इन्फेक्शन हो गया है इसीलिए सूजन आ गई है। तीसरा है घुटने की सर्जरी, वो भी ट्रॉमा के अंदर ही आता है कि सर्जरी भी एक तरह का ट्रॉमा ही है घुटने में, तो सर्जरी के बाद सूजन बढ़ी भी रहती है बहुत दिनों। चौथा एक कॉमन कारण होता है गाउट या सूडो गाउट। ये एक सिस्टमिक डिजीज़ होती है जिसमें यूरिक एसिड के क्रिस्टल्स गाउट के अंदर हमारे घुटने में जम जाते हैं और वो स्वेलिंग को इंक्रीज करते हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस मतलब जैसे जैसे हमारा एज बढ़ती है घुटना घिसने लगता है, तो cartilage घिसने लगता है, इसके कारण भी घुटने में सूजन आती है। इसी तरह की बहुत सारी और भी बीमारियां रहती है जिसमें घुटने की सूजन आ सकती है दोस्तों। तो अगर आपके घुटने में चोट लगी है, डेफिनेटली चोट लगी है और आपको इसके अलावा कोई बीमारी नहीं है, चोट में हो सकता है कि आपका ligament डैमेज हुआ हो, हो सकता है meniscus डैमेज हुआ हो और साथ में एमआरआई में जॉइंट इफ्यूजन भी लिखा हुआ है, तो दोस्तों उसमें चिंता करने की बात नहीं है, वो एक पार्ट है। अगर चोट लगी है तो इफ्यूजन तो आएगा ही आएगा। एक बार जब जिस चीज़ का डैमेज हुआ, जो ligament टूटा है, जो meniscus टूटा है, उसका हम जब इलाज करेंगे वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगा, तो धीरे धीरे स्वेलिंग भी अपना आप डाउन होती रहती है और इफ्यूजन आपका ख़त्म हो जाएगा। पर सर्जरी के बाद इफ्यूजन बढ़ जाता है, वो धीरे धीरे ख़त्म होता है। इसीलिए सर्जरी के बाद हम पेशेंट को बोलते हैं कि रेगुलर आइस पैक्स करने हैं, एक्सरसाइज करनी है। आइस पैक से धीरे धीरे, बर्फ़ की सिकाई से धीरे धीरे सूजन कम होती है सर्जरी। दूसरा, अगर आपकी सूजन इन्फेक्शन के कारण है तो उसका अलग इलाज होता है। कई बार उसमें आर्थ्रोस्कोपिक डिब्राइडमेंट करना पड़ता है, आर्थ्रोस्कोपी करनी पड़ती है, छोटा दूरबीन से ऑपरेशन करके सारा इन्फेक्शन बाहर निकाल देते हैं तो हमारी धीरे धीरे सूजन ख़त्म हो जाती है।
और एंटीबायोटिक्स पे पेशेंट को लंबे समय तक रखा जाता है। गाउट, इसके कारण सूजन होती है तो गाउट की एंटी गाउट मेडिकेशन चलती है ताकि यूरिक एसिड बहुत ज़्यादा यहाँ वहाँ डिपॉजिट ना हो आपके जॉइंट्स के अंदर और धीरे धीरे आपकी सूजन और जॉइंट पेन है वो कम हो। अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस की वजह से सूजन आ रही है तो इसमें रेगुलर एक्सरसाइज करने से या पीआरपी के इंजेक्शन्स लेने से भी आराम मिलता है और धीरे धीरे सूजन कम होती है और दर्द कम होता है। तो दोस्तों, अगर आपके एमआरआई में इफ्यूज़न लिखा हुआ है तो ज़्यादा चिंता ना कीजिए। अगर चोट के कारण ये इफ्यूज़न है तो अपने आप वो जैसे ही हम उस बीमारी का इलाज करेंगे वो धीरे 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 अपने आप ठीक। बहुत इंपॉर्टेंट है कि कई बार क्या होता है, सूजन बहुत ज़्यादा आ गई तो डॉक्टर के पास गए पेशेंट और डॉक्टर ने उसको सुई डाल के निकाल दिया। अनलेस अनटिल सूजन बहुत ही ज़्यादा नहीं हो, बहुत ज़्यादा टेंस नहीं हो रहा, आपको कभी भी अपने घुटने में सुई नहीं डलवानी चाहिए। उसको निकालने की ज़रूरत नहीं रहती दोस्तों, क्योंकि उसको निकालने से हम इन्फेक्शन इंट्रोड्यूस करने का खतरा रहता है। तो जब तक कि बहुत ज़्यादा इफ्यूज़न नहीं हो, हमें उसको सुई से बाहर नहीं निकालना चाहिए। उसमें आइस पैक करनी चाहिए, रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, रोज़ धीरे धीरे घुटना मोड़ना चाहिए, सीधा करना चाहिए ताकि वो जाम नहीं हो और सूजन अपने आप धीरे धीरे कम हो जाती है। और जिस कारण से सूजन आई है उसका इलाज करना चाहिए, ना कि हमें सूजन का इलाज करना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट। तो अगर आपके घुटने में सूजन है या आपके एमआरआई में जॉइंट इफ्यूज़न लगा हुआ है, लिखा हुआ है और कंफ्यूज है क्या करें, आप हमें अपनी एमआरआई भेज सकते हैं और मैं उसका डिटेल में स्टडी करके बताऊंगा कि आखिर जॉइंट इफ्यूज़न क्यों आया है आपके नी के अंदर और उसको कम करने का और ख़त्म करने का या और कौन सी बीमारी या डैमेज है आपके नी में जिसको एड्रेस करने की ज़रूरत है, वो आपको फ्री में ओपिनियन देंगे। हम रखें आपका ख्याल।